डी ये आर्ती कीचन में आप सभी का स्वागत है तो आज मैं बनाऊंगी दही बड़े बहुत ही सोफ्ट और मुलायम एक बार में ही आप पर्फेक्ट दही बारा बनाकर रेडी कर सकती है मैं आपको एक सिक्रेट ट्रिक्स बताऊंगी आप उस ट्रिक्स के साथ बनाएंगी तो एक बार में ही पर्फेक्ट धही बारा बनके रेडी हो जाएगी तो चलिए उसके लिए मैं ले ली हूँ 500 गराम उरत के डाल इसको मैं ओभर नाइट भिंगो कर रख दी थी देखिए किते बड़े बड़े हो चुके हैं इसको मैं 2-3 पानी से साफ कर ली यहां पर मैं कुछ मसाले ले ली हूँ जैसे मैं 2 इंच अद्रक ले ली हूँ 10-12 हरी मिर्च और एक चमच काली मिर्च ले ली हूँ और सभी को मैं अच्छे से देखिए मिक्सी जार में मैं जो मेरा उरत का डाल था उसको मैं डाल दे थी और उसी उरत के डाल के साथ यह सभी मसाले डाल कर मैं अच्छे से इसको ग्राइंड कर लूँगी यहां पर मैं थोड़ा पानी डाली हूँ और देखिए मेरी जो है उरत का दाल अच्छे से पिस चुकी है और इसकी consistency कुछ इस तरह होनी चाहिए कि आप जो चम्मच में उठाए तो असानी से नहीं निकले सभी मैं उरत को अच्छे से पिस ली हूँ और यहां पर मैं थोड़ी सी नमक डालूँगी यहां पर ज्यादा नमक नहीं डालनी है बस थोड़ी सी तो मेरी 500 गराम उरत की डाल थी इसमें मैं एक चम्मच खाने वाले चम्मच से नमक यहां पर एड़ की हूँ और इस तरह मैं स दो से तीन घंटे के लिए ढखके रख दीजेगा जहां गर में जगए वहां पर इससे क्या होगी कि आपकी जो दहिबले हैं बहुत ही सौफ्ट और मुलायम बनेगी इस तरह मैं देखिए तीन घंटा हो चुका है तो मैं पेस्ट को लेकर और इसे पानी में डाल कर आपको दिखा आप देख सकती है कि मेरी जो उरद है पानी के ऊपर खिल गई है तो इसका मतलब कि मेरी जो दहिबारा के जो पेस्टे वह बहुत ही परफिक्ट बना है मैं कड़ाई बड़ी सी कड़ाई ले लिए उस पर मैं सरसो का तेल डाल दी हूँ यहां पर मैं 500 गराम सरसो का इस्तेञा के है आप जो भी कूकिंग वाइल इस्ते़ माल करती हों अप इस्तेमाल कर सकती है पर सरसो का तेल में दहिबारे बहुत ही टेश्टी और स्वादिश्ट बन तबनती है और मेरी जो कड़ाई है बहुत बड़ी है तो इसमें बहुत सारा एक बार में ही दही बरे आ जाते हैं तलने में बहुत ही असानी होती है इस तरह सभी को मैं तल लूँगी और बहुत ही असानी से दही बरे बनके रेडी हो जाएंगे बहुत ही सौप्ट बहुत लोगों के प् तो इस तरह मुझे लगबग पांच मिनट हो गया इसे फ्राइब करते हुए तो देख सकते हैं इसका कलर कितना अच्छा आया हुआ है और सरसो का तेल में जब बनाएंगी तो थोड़ी सी इसका कलर जो है वो पीला पर दिखने लगती है पर इसे पानी में आप डालेंगी तो फिर वाइट हो जाएगी और बहुत ही सौफ्ट बन के रेडी हो जती है और यहां पर जो आपको फ्लेम रखनी है वो मीडियम फ्लेम पहले से मैं एक भोगोने में पानी रखी थी यह ठंड़ा पानी है इसमें मैं सभी दही बरो को इसमें निकालके पानी में मैं डाल दूँगी देखिए पानी में जाने के बाद भी यह पूरी खिली खिली दिख रही है देखिए पानी के उपर यह आ गया है तो ऐसे मैं चम पानी को निकाल लोगा देखिए किती अच्छी दीख रही है और अभी से ही बहुत ही स्वादिष्ट दीख रही है और आपको अप दही बारे खाने के लिए शौप्ट दही बारे मार्केट जाने की कोई जरूरत नहीं है आप अपने घर में इस तरह बना सकती हैं बहुत ही अ ही 2 ली monopol अब मैं आपको बता हुआ कि तरही देख सकती है कितनी घाहब हीते हैं मैं मैं कमर्ड मैं खुषा धाल नमक यहां लिंक देख पुलाच करवार्ण दस्क्रिप्चन में देम दिंग इन और रहते हो принцип चाट मसाला डाल दी और 4-5 चमच चीनी डाल के अच्छे से दही में मिला लोगी कुछ इस तरह दही में चीनी जरूर मिलाईएगा दही वली जो दही है उसमें चीनी जरूर मिलाईएगा उससे बहुत ही टेस्टी फ्लेवर आती है बिल्कुल मार्केट की तरह इसका फ्लेवर आती है इस तरह आप दही बरे के जो दही रेडि करेंगे और सभी दही बरे के उपर में जो दही बना कर रखी थी उसको इस तरह में डाल दी और देख सकते हैं कितनी अच्छी टेस्टी डिलेसे मेरे दही बड़े दिख रही है और येहां पर मैं ले ली हूँ कुछ भूना हुआ मसाला जैसे लाल-लाल मिर्च ले ली थी उसको मैं अच्छे से भूनके और मिक्सी जान में पीच ली तै उसी का पाउडर है लाल मिर्च पाउडर में डाल दी जो भूना हुआ लाल मिर्च पाउडर और भूना हुआ जीरा पाउडर और इस तरह देखिए कितनी अच्छी कलर टैम्टिंग कलर दीख रहे हैं मेरे दही बरे की तो आप अपने घर में इस तरह जरूर ट्राय कीजेगा बहुत ही असानी से बन जाती हो और बिल्कुल मार्केट क इस तरह मैं आपको सब करके दिखा रही हूँ तो आप अपने घर में जरूर ऐसे बना कर सभी को खिलाएगा सभी खाकर बहुत ही खुस हो जागे यकीन मानिए यह दही बरे जो हैं बहुत ही सोफ्ट बनती है और यहां पर मैं आपको काट कर दिखाऊंगी और यहां पर मैं करें यहां पुदीना की चैटनी भी डाल सकती है पर मैं सिर्फ इमली की खटी मिठी चैटनी डाली हूँ इससे बहुत ही स्वाधिश्ट लगती है और इसे अब मैं आपको काट कर दिखा रही हूं आप देख सकती हैं बहुत ही असानी से यह दही बरे कट गई है तो आप अ देख सकती है मैं 20 से आपको भी काट के दिखाई हूं बहुत ही असानी से इजी कट जा रही है तो आप अपने घर में जरूर इस तरह दही बरे ट्राइक किजिएगा और आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज प्लीज लाइक और सस्क्राइब ताइंक यू